गुड मॉर्निंग गाइस, मैं t.k sinha. आज Ssc का जो एग्ज़ाम्स चल रहा है, एमटीएस, सीएचएसएल या सीजीएल में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, या आप bihar teacher की तैयारी कर रहे हो, उन सब में जो क्वेश्चंस आएगा, हम लोग यहाँ उन्हीं क्वेश्चंस को लेकर आए हैं। जो बताया जा रहा है उसको आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे, कॉपी में नोट करोगे तो ये जो सामने का एग्ज़ाम्स है उससे डर हट जाएगा। केवल डाटा चेंज हो सकता है, टाइप क्वेश्चन का वही रहेगा। तो हम लोग सबसे पहले देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। प्रथम 70 प्रा-, विषम प्राकृत संख्या का योग, विषम। तो हम लोग यहीं पे देखें कि अगर प्रथम एन, प्रथम एन विषम संख्याओं का योग, विषम संख्याओं का योग, इसका फॉर्मूला होता है एन स्क्वायर। एक और फॉर्मूला हम यहाँ देख लें कि अगर प्रथम एन सम संख्या रहता तो सम संख्याओं का योग, और ये होता है n into N plus one. तो पहला है एन स्क्वायर, यहाँ एन का मान 70 है, तो बताइए योग क्या होगा? तो 70 का स्क्वायर योग, क्योंकि ये विषम संख्या लिखा है तो योग होगा 70 का स्क्वायर यानी 4900। ये अगर सम संख्या पूछता तो 70 गुना 71 करते, लेकिन यहाँ केवल विषम संख्या पूछ रहा है तो 70 का स्क्वायर। क्लियर है? आगे बढ़े हम लोग। दिक्कत हो तो वीडियो को पॉज करके अच्छे से देखना। हाँ, एक काम जरूर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर विथ कमेंट्स। आपको समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है, आप जैसा बोलोगे आपका कमेंट बताएगा, उस बेसिस पर हम लोग फिर आगे का वीडियो डाला करेंगे। ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है सेकंड।
A man sold two watches for 1740 each, यानी दो वॉच का, दो घड़ी का विक्रय मूल्य समान है। याद रखना, इस टाइप का क्वेश्चन जब भी आएगा, विक्रय मूल्य समान है तो हम लोगों को कोई भी फॉर्मूला टच करने की आवश्यकता नहीं है। क्यों? क्योंकि जब विक्रय मूल्य समान है, पहले का भी 1740, दूसरे का भी 1740, तो ये वैल्यू टच ही नहीं करेंगे। तो क्या करेंगे, जब भी ऐसा केस हो कि विक्रय मूल्य समान है, क्या कह रहा है केस कि विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य समान हो, तो जब विक्रय मूल्य समान हो तथा एक को एक्स परसेंट लाभ पर एवं दूसरे को एक्स परसेंट हानि पर बेचा जाता हो। ध्यान रखना, दो कंडीशन है, बेचा जाता हो। कंडीशन क्या क्या है, ये क्वेश्चन पकड़ने के लिए ये ध्यान में हमको रखना है। क्या पहला कंडीशन है कि विक्रय मूल्य समान है, दूसरा है पहले को एक्स परसेंट प्रॉफिट पर और दूसरे को एक्स परसेंट लॉस पे अगर बेचा जाए तो ऐसे केस में हमेशा लॉस होता है, ऐसे केस में हमेशा लॉस होगा और वो लॉस बराबर होगा एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड परसेंट। ठीक है, that is दस का स्क्वायर बटा सौ यानी एक परसेंट का लॉस, हानि। तो ऑप्शन कौन सा होगा, चार नंबर होगा। अच्छे से क्वेश्चन को देखेंगे। दो घड़ी था, सत्रह चालीस में बेच रहा था, एक पे एक्स परसेंट लाभ, दूसरे पे एक्स परसेंट हानि। तो ऐसे केस में एकदम ही ध्यान में रखना कि हानि ही होगा। फिर मैं बताऊं, अगर दोनों का क्रय मूल्य समान होता ना तो वो केस अलग होता। फिर किसी अगले सेट में हम लोग वो क्वेश्चन भी देखेंगे। दो ही चीज होगा, या तो एसपी समान या सीपी समान। अगला क्वेश्चन, अगला है, यदि साधारण ब्याज की वार्षिक दर दस परसेंट से 20% हो जाती है। पहले दर क्या था? 10%, बाद में क्या हो गया? 20%, तो 1250 रुपया बढ़ जाता है। देखो ना, 10% से 20% तो 1250 रुपया बढ़ जाता है। ध्यान ऐसे क्वेश्चन में क्या देना है कि एक 20% और दूसरा 10% है, तो बढ़ा कितना? 10%, 10% बढ़ गया तो क्या पूछ रहा है कि ये 10% बराबर तो आपका आया रुपीज बारह पचास। क्वेश्चन क्या कर रहा है? मूलधन, मूलधन तो 100% होता है, तो हम लोग बारह पचास बटा दस गुना सौ करेंगे, एक जीरो और हट गया, यानी बारह हजार पाँच सौ। यानी ब्याज का दर 10% से 20% हुआ। देखो क्वेश्चंस सॉल्व करने के लिए आपको मैक्सिमम आधा मिनट का टाइम रहता है, एक मिनट में दो क्वेश्चन बनाना है, उसमें कई क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें पाँच सेकंड लगेगा, दस सेकंड लगेगा, और कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे कि एक मिनट भी लगेगा। तो हम लोगों को वो बैलेंस करके चलना है कि कुछ क्वेश्चन तो टाइम लेगा तो कुछ जगह भागना भी है। यानी पढ़ने के साथ दस परसेंट बारह पचास करते तो हंड्रेड परसेंट। कुछ कहते कि सर ये तो दस गुना है तो ये भी दस गुना कर दीजिए ना, तो बारह पचास का दस गुना मतलब एक जीरो बढ़ा देते, ऑप्शन वन होता। क्लियर है? तो हम लोग इसके बाद अगले क्वेश्चन की ओर मूव करें। क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ रहा है? अगला क्वेश्चन है, ध्यान देंगे, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि by mistake instead of dividing rupees one one seven, मतलब एक सौ सत्रह रुपये को एबीसी में बांटना था और रेशियो क्या था, कहा कि एक बटा दो, एक बटा तीन और एक बटा चार के अनुपात में बांट दो। एक चीज हमेशा याद रखना कि रेशियो अगर फ्रैक्शन में है तो उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में बदल लेंगे। किस में बदल लेंगे? सिंपलेस्ट फॉर्म में। और वो सिंपलेस्ट फॉर्म कैसे आएगा? तो जो डिनोमिनेटर है उसके एलसीएम से गुना कर दो। तो ये देखो, ये फ्रैक्शन में दो तीन चार का एलसीएम क्या होगा? बारह होगा। ये क्या है? एलसीएम। अब बताओ दो से कितने बार में कटेगा? छह बार में, तीन से चार बार में, चार से तीन बार में, छह चार तीन का अनुपात आया। बांटना था इस रेशियो में, उसको ये आइडिया नहीं था कि फ्रैक्शन जो होता है ना उसमें नहीं बांट के इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में। उसने क्या सोच लिया, उसने सोचा कि दो तीन चार के अनुपात में बांट देते हैं।
अब बताओ, बांटना था इस रेशियो में, बांट दिया इस रेशियो में, तो ए को क्या मिलना क्या था, छह बटा टोटल तेरह गुना एक सौ सत्रह रुपया, तेरह से कटेगा नौ बार में, छह नवा चौवन रुपया। ऐसे ही बी को क्या मिलेगा, देखो ये चार बटा टोटल लिखा जाता है, चार बटा तेरह गुना एक सौ सत्रह, नौ बार में कटा नौ चौका छत्तीस, और सी को तीन बटा तेरह गुना एक सौ सत्रह, नौ तिया सत्ताईस। ये मिलना था, जो मिला कि बांट दो, मान लो ये करोड़ में होता तो चौवन करोड़, छत्तीस करोड़, सत्ताईस करोड़, और उसने बांट दिया दो तीन चार के रेशियो में, यानी एक को मिला दो बटा टोटल चार तीन सात दो नौ इंटू एक सौ सत्रह, तेरह दूना छब्बीस, और बी को तीन बटा टोटल नौ गुना एक सौ सत्रह, तेरह तिया उनचालीस, और सी को चार बटा नौ गुना एक सौ सत्रह, तेरह चौका बावन। ध्यान दो, ये हो गया ए बी सी, मिलना था ये मिल गया ये। देखो ये जिसको चौवन मिलना था उसको क्या मिला, छब्बीस। तो बेचारा रो रहा है, सर पटक के रो रहा है, दो ना चौवन करोड़ और छब्बीस ही मिला। और दूसरे को मिलना था छत्तीस करोड़, इसको उनचालीस मिला, ठीक नजर आएगा, तीन करोड़ ज्यादा मिल गया, ये तो भागेगा। और इसको मिलना था सत्ताईस करोड़ और मिल गया बावन करोड़। ये तो इंडिया भी छोड़ करके या अपना कंट्री छोड़ के ऐसे कंट्री जाएगा कि नजर नहीं आए। तो देखें सी को सबसे ज्यादा यानी बावन से सत्ताईस घटा दो, कितना, पच्चीस रुपया ज्यादा, या अगर करोड़ होता तो पच्चीस करोड़ ज्यादा, यानी ऑप्शन डी होता। तो बांटना वो था, बांट वो दिया। इसको थोड़ा स्पीड में बनाएंगे कि दो, ये दो तीन पाँच चार नौ, तेर, नौ से एक सौ सत्रह तेरह बार में, तो ये तेरह दूना छब्बीस, ये तेरह तिया उनचालीस, ये तेरह चौका बावन, डायरेक्ट लिखते। और इसका क्या होता, तो देखें इसका छः चार दस तीन तेरह एक्स बराबर एक सौ सत्रह, तो एक्स बराबर नौ, तो ये नौ छके चौवन, ये नौ चौका छत्तीस, ये नौ तिया सत्ताईस। करा किसको ज्यादा, मतलब हमारा स्टेप्स इतना ही होता और हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर लेते। तो ज्यादा इसको मिला सत्ताईस से बावन, क्वेश्चन पूछ रहा है किसको, आ, किसको सबसे अधिक और कितना लाभ हुआ, तो पच्चीस का लाभ हुआ। क्लियर?
स्टेप में समझने के लिए आपको बताया गया, बनाना वैसे ही है। अगला क्वेश्चन है टाइम एंड वर्क का, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पैसे का बंटवारा कैसे करते हैं? ए एक काम को 12 दिन में कर सकता है और बी उसी काम को 15 दिन में। सी का राय की, सी की सहायता से वे यानी ऑल, यानी A plus B plus C, A plus B plus C 5 दिन में। तो ए का एक दिन का एक बटा बारह, बी का एक दिन का एक बटा पंद्रह, ये हो गया किसका? ए का, बी का, सी का। एक बटा पाँच में से एक बटा बारह और एक बटा पंद्रह घटा लेंगे, ये किसका मिलेगा? सी का। तो क्या आएगा? एलसीएम 60, 5 से 12, 12 से 5, 15 से 4, 12 से 5 और 4 9 घटा दोगे तीन बटा साठ यानी एक बटा बारह। क्या आएगा? एक बटा बारह। अब देखो ये फ्रैक्शन में आ गया, यहां भी बांटना है। किसको बांटना है? वेजेस को, मजदूरी को। इन लोगों को एक साथ काम करते हुए 960 रुपया मिला। तो बंटवारा कैसे होता है? किए गए काम के आधार पर होता है। तो 12 15, पहला क्या था? 12, दूसरा क्या था? 15, 5, सॉरी ये 20 होगा, 20 या 60, ये क्या होगा? ये 20 होगा, एक बटा बीस। अब हम लोग देखें कि 12 15 20 का एलसीएम क्या होगा, तो एलसीएम 60 होगा। किससे गुना करते हैं? एलसीएम से। 12 से कितने बार में? 5, 15 से 4 और 20 से 3, 5 4 3 का रेशियो हुआ। किसका पूछ रहा है? ए को। ए का कैसे मिलेगा? तो ए यहाँ 5 है बाई टोटल 5 4 9 3 12 गुना कितना पैसा को बांटना था? 960 को, बारह अठे छियानवे, चार सौ रुपया ए को मिलेगा, यानी ऑप्शन 4। देखो फालतू के क्वेश्चंस पे हम लोग नहीं जाते, हम लोग वैसे क्वेश्चन को टच करते हैं जो एग्जाम्स में पूछा जाएगा। तो उस ढंग से आप धीरे-धीरे, हमारा प्लान ये होगा कि सेट को धीरे-धीरे टफ की ओर ले जाना, आसान से बढ़ते हैं और कठिन पे जाते हैं। तो अगला क्वेश्चन क्या है? 6 नंबर पाइप सिस्टर्न का है। किसका है? Pipe cistern. दो पाइप एक टैंक को 12 घंटे और 20 घंटे में भर सकते हैं। पहला मान लो ए है 12 घंटे में और बी है 20 घंटे में, जबकि तीसरा खाली कर रहा है 30 घंटे में।
पहला भर रहा है, दूसरा भी भर रहा है, तीसरा भी, तीसरा खाली कर रहा है। तो कह रहा है यदि सभी पाइप को एक साथ खोल दिया जाता है, सभी पाइप को एक साथ खोल दिया जाता है तो खाली टंकी को कितने घंटे में भर दिया जाएगा। अब देखो ये भर रहा है तो एक बटा बारह प्लस साइन होगा, ये भी भरने वाला एक बटा बीस होगा, ये खाली करने वाला माइनस एक बटा तीस होगा, तीनों का एलसीएम साठ होगा, बारह से पाँच, बीस से तीन, तीस से बारह से बारह पचे साठ, बीस दिया साठ और तीस दुना साठ, पाँच आठ से दो घट गया छः होगा, छः बटा साठ यानी एक बटा दस, या पलट देंगे तो दस घंटा। समझ में आ रहा होगा कि केवल ध्यान क्या रखना है, भरने वाले को प्लस कर दो, खाली करने वाले को माइनस कर दो, रिजल्ट अगर प्लस में आया तो खाली टंकी भर जाएगी और रिजल्ट अगर माइनस में आया तो भरा हुआ टंकी खाली हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो देखिए, a train moves past a telegraph post and a bridge. मतलब एक गाड़ी जा रही है, रास्ते में एक पोल नजर आया और एक ब्रिज नजर आया। पोल की लंबाई मतलब चौड़ाई जिसको कहेंगे, डिस्टेंस जिसको कहेंगे, वो जीरो माना जाता है और ब्रिज का दिया हुआ है कितना है, इसको क्रमशः आठ सेकेंड और बीस सेकेंड में पार करती है। पहले वाले को आठ सेकेंड में और दूसरे वाले को बीस सेकेंड में। तो ट्रेन की गति, अच्छा स्पीड बराबर, पहले तो देख लो स्पीड, ये ट्रेन है और एक पोल को पार करे तो ये तो एल वन है लंबाई, अब पोल जीरो होता है, तो यहाँ पे इस केस में डिस्टेंस क्या होगा, एल वन प्लस जीरो। और दूसरा केस है ये ट्रेन एक ब्रिज को पार कर रही है, ब्रिज है तो ये एल वन और ये एल टू, तो speed of train will be same, same होगा क्योंकि चलने का काम ट्रेन ही कर रहा है, चाहे पोल को पार करे और चाहे वो ब्रिज को पार करे या स्टेशन को पार करे। तो क्या होगा, स्पीड बराबर एल वन प्लस पोल है जीरो बाई टी वन।
और यहाँ एल वन प्लस दूसरे का वैल्यू दिया हुआ है दो सौ चौंसठ बाई टी टू। अब देखो, यानी एल वन बाई पहले का टाइम आठ है, एल वन प्लस दो सौ चौंसठ दूसरे का टाइम कितना है बीस, चार दूना आठ, चार पचे बीस, क्रॉस मल्टीप्लाई पाँच एल वन बराबर दो एल वन प्लस दो चौका आठ, दो छक बारह, दो दूना चार और एक पाँच, यानी तीन एल वन बराबर फाइव टू एट, तो एल वन बराबर वन सेवन सिक्स। अगर ट्रेन की लंबाई पूछता तो एक सौ छिहत्तर, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है स्पीड बताओ, तो ये एल वन का मान इसमें रख दोगे तो भी निकल जाएगा, या ये स्पीड हो गया स्पीड, तो यहाँ रख दो तो भी बन जाएगा, या यहाँ रख दो तो क्या हो जाएगा स्पीड। तो देखें स्पीड होगा एक सौ छिहत्तर बटा आठ, ये था मीटर और ये है सेकेंड। आपको साथ साथ ऑप्शन भी देखना है कि वो किलोमीटर पर आवर में या मीटर पर सेकेंड में। अगर मीटर पर सेकेंड होता तो यही आंसर होता, तो इसको अठारह बटा पाँच किलोमीटर पर आवर से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो चार आठ से कटेगा क्या, आठ दूना सोलह, एक पर चार दूना सोलह, बाईस बार में, अठारह दूना छत्तीस, अठारह दूना छत्तीस तीन उनचालीस बाई पाँच, यानी दो छक बारह, अठारह एक उन्नीस, सात, seventy nine point two kilometre per hour. तो ये आंसर दिया हुआ है ऑप्शन डी। ऐसे ही हम लोग अगले क्वेश्चन को देखें तो अगला क्वेश्चन है, देखें ये धारा और नाव। तो धारा और नाव में करा एक नाव धारा की दिशा में, बात अगर दिशा में होगा तो चाल x प्लस वाई, जहाँ x नाव की चाल, y धारा की चाल। अगर पानी के साथ उसकी दिशा में जा रहे हो तो आपका तो स्पीड होगा ही, और पानी भी धक्का दे रहा है, यानी आपका स्पीड प्लस पानी का स्पीड, इसलिए x प्लस वाई। और अगर अगेंस्ट में जाना हो, विरोध में जाना हो, विपरीत दिशा में जाता तो क्या होता, x जा रहा है और y उसको रोक लगा रहा है, यानी x माइनस वाई होता। तो x प्लस वाई यहाँ पे बीस बटा दो यानी दस होगा, और x माइनस वाई यहाँ पे बीस बटा पाँच यानी चार होगा। दोनों को सॉल्व करेंगे तो टू एक्स बराबर दस और चार चौदह, x बराबर सात। x तो नाव की चाल है शांत जल में, और वही पूछ रहा है शांत जल में नाव की चाल, तो आंसर क्या होता, सात किलोमीटर पर आवर।
तो हम लोग डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस को जो आपके एग्जाम में आएगा मिक्स कर करके हम लोग देख रहे हैं। आप डेली क्वेश्चंस को कॉपी में नोट करो, बनाओ, प्रॉब्लम होने पे वीडियो को बार बार देखो और जरूरत पड़ने पे कमेंट्स भी करो। अगला क्वेश्चन देखें नौ, find the largest number of four digit. देखो चार अंक की बड़ी से बड़ी संख्या एक दो तीन चार, तो क्या कर रहा है, ऑन डिवाइडिंग बाय पंद्रह अठारह इक्कीस चौबीस, करा इन सबसे भाग दे तो रिमाइंडर ग्यारह, यानी पंद्रह से भाग दे तो रिमाइंडर ग्यारह मतलब चार कम, अठारह से भाग दिया तो चौदह, ये भी चार कम, ये भी भाजक से चार कम है और ये भी भाजक से चार कम है। तो क्या कर रहा है, चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या बताएं जो पंद्रह अठारह इक्कीस और चौबीस से भाग देंगे तो ग्यारह चौदह सत्रह और बीस रिमाइंडर आएगा। तो हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, जब एक से ज़्यादा भाजक हो ना तो एलसीएम ऑफ पंद्रह अठारह इक्कीस चौबीस इनका एलसीएम निकाल लिया। तो एलसीएम क्या होगा, पंद्रह अठारह इक्कीस चौबीस, तीन से पाँच छः सात आठ, फिर लग रहा है दो से पाँच तीन सात चार, तीन दुना छः पच्चीस तीस तिया नब्बे गुना चार तीन सौ साठ को सात से गुना करो, सात जीरो जीरो सात छः बयालीस इक्कीस चार पच्चीस बीस। यानी इन चार संख्या से भाग नहीं दे करके हम पच्चीस बीस से भाग देंगे। तो पच्चीस बीस से अगर आप भाग दोगे किसको, तो यही चार बार नौ को तीन बार में लगेगा, तीन जीरो जीरो तीन दुना छः तीन पच्चीस पंद्रह तीन दुना छः एक और एक सात, तो कितना आएगा नौ तीन चार दो, तीन जीरो जीरो छः पंद्रह सात, यानी इतना ज्यादा है। तो पहले नौ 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 में से दो चार तीन नौ को घटा दो, जीरो छः पाँच सात, ये वो संख्या है। लेकिन क्वेश्चन का रहा अलग अलग रिमाइंडर है और सभी का डिफरेंस कितना है चार, तो माइनस डिफरेंस लिखते हैं, यानी पचहत्तर साठ में से डिफरेंस चार है, घटाओ सेवन फाइव फाइव सिक्स, यानी ऑप्शन क्या होता, ऑप्शन बी होता। क्लियर है? चार अंकों की संख्या तो लिख लिया, जिससे भाग देना है उनका एलसीएम निकाल लिया, सीधा भाग दिया, जो आ गया रिमाइंडर उसको घटा दो।
और इतना इतना रिमाइंडर आएगा तो डिफरेंस को घटाया जाता है, इसलिए उसको भी घटा दो। और लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन मेंसुरेशन का है, क्षेत्रमिति क्या कर रहा है, find the length of the longest rod that can be placed in a hall of 10 metre length, 6 metre breadth and 4 metre height. मान लो तुम्हारा कमरा 10 मीटर लंबा है, 6 मीटर चौड़ा है और 4 मीटर ऊंचा है, एक हॉल है छोटा सा, और उसमें आपको क्या रखना है, एक रॉड रखना है। तो पता है लॉन्गेस्ट साइज क्या होगा, यहाँ ऊपर तो वहां नीचे, या वहां ऊपर तो यहाँ नीचे, या इस साइड ऊपर इधर नीचे, इधर ऊपर उधर नीचे, यानी डायगोनल होगा। डायगोनल जिसको विकर्ण कहते हैं, डायगोनल ऑफ क्यूबॉइड। तो ये क्या होता है, ये होता है आपका L square plus B square plus H square. अब देखिए L square B square H square, L का मान कितना है, 10 है, बी का मान 6 है, हाइट 4 है, तो ये कितना होगा 100 प्लस 36 प्लस 16, यानी एक सौ छत्तीस सौ बयालीस दस बावन, या चार गुना चार तिया बारह और चार से ये अड़तीस, बाहर निकलेगा टू रूट चार का वर्गमूल दो, टू रूट थर्टी एट। अगर ये सेंटीमीटर मीटर है तो ये भी मीटर, सेंटीमीटर होता तो सेंटीमीटर। तो आ, आप लोगों को ये क्लास अच्छे से समझ में आया होगा, जहाँ दिक्कत होगा उसको दोबारा देखेंगे, कमेंट करेंगे कि इस टाइप का क्वेश्चन फिर आगे दिया जाए कि आप अच्छे से सॉल्व करोगे। ठीक है, थैंक यू।